कांकेर जिले में एक दर्दनाक मामला सामने आया है। यहाँ बच्चों के लिए शिवनगर में बनाए गए दत्तक ग्रहण केंद्र में प्रोग्राम मैनेजर द्वारा मासूम बच्चियों की बेरहमी से पिटाई का वीडियो सामने आया है। वीडियो में साफ नजर आ रहा है कि प्रोग्राम मैनेजर किस प्रकार मासूम बच्चियों को बेरहमी से पीट रहा है। मासूम बच्चियों की पिटाई का ये वीडियो इंटरनेट मीडिया में तेजी से वायरल हुआ। वीडियो सामने आने के बाद कांकेर कलेक्टर डॉक्टर प्रियंका शुक्ला ने इस बर्बरता पर सख्त कदम उठाते हुए प्रतिज्ञा विकास संस्थान विशेषीकृत दत्तक अभिकरण को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है।